DGT भारत सरकार इस बार ITI के बहुत सारे स्टूडेंट के marksheet और सर्टिफिकेट जनरेट नहीं करेगी। इतना बड़ा फैसला आखिर DGT भारत सरकार ने क्यों लिया, किस आधार पर लिया और उन स्टूडेंट को छांट कर कैसे अलग किया जाएगा जिनकी marksheet और सर्टिफिकेट DGT इस बार जनरेट नहीं करेगा? क्या इसमें स्टूडेंट की कुछ गलती है जिसकी वजह से DGT द्वारा ऐसा निर्णय लिया गया, या फिर स्टूडेंट की भलाई के लिए निर्णय लिया है? हो सकता है कि आपका नाम भी DGT की उस लिस्ट में हो जिनकी marksheet और सर्टिफिकेट रोकने का निर्णय लिया है। जानिए ये सभी बातें हमारे साथ, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आप न केवल अपना नाम उस लिस्ट से हटा सकते हैं जो DGT ने तैयार करी है marksheet और सर्टिफिकेट को रोकने की, बल्कि आप अपने संगी साथियों की भी सहायता कर सकते हैं इस चीज से बचने में और अपनी marksheet और सर्टिफिकेट को सक्सेसफुली जनरेट करवाने में। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। आप सभी को पता है कि 9 सितंबर को ITI का आखिरी सीबीटी एग्जाम है। DGT ने जो अपना फोर्थ रिवाइज शेड्यूल जारी किया था उसमें उन्होंने मेंशन किया था कि 15 सितंबर तक जो है वो रिजल्ट घोषित कर देंगे, जिसमें सेशन 2022 के सेकेंड ईयर और सेशन 2023 के फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट होंगे। तो ये तो आप समझ ही गए होंगे कि सेशन 2022 के टू ईयर ड्यूरेशन वाली ट्रेड्स के स्टूडेंट और सेशन 2023 के वन ईयर ड्यूरेशन वाली ट्रेड के स्टूडेंट की ही marksheet और सर्टिफिकेट DGT को जारी करनी है और रोकनी भी नहीं की है। देखिए, जो 2023 में टू ईयर ड्यूरेशन वाली ट्रेड है उन बच्चों की केवल marksheet जारी होगी, सर्टिफिकेट तभी जारी होता है जब उनका ट्रेनिंग ड्यूरेशन जो है कंप्लीट हो जाता है। तो उनका ट्रेनिंग ड्यूरेशन जो है 2025 में कंप्लीट होगा, तो सर्टिफिकेट तो उनका तभी जनरेट होगा, लेकिन रोकी जो है उनकी भी जाएगी। अब आप लोग सोचेंगे कि इनमें से वो स्टूडेंट कौन से होंगे और कितने होंगे जिनकी इस बार DGT भारत सरकार marksheet और सर्टिफिकेट जारी नहीं करेगी। आप सभी को पता है कि ITI कोर्स के स्टूडेंट की जो marksheet और सर्टिफिकेट DGT जारी करता है उस पर trainee का फोटो होता है। कुछ स्टूडेंट की marksheet और सर्टिफिकेट पर फोटो की जगह पे कुछ इस तरह की इमेज दिखाई देती है। इस तरह की इमेज का क्या मतलब होता है? इस तरह की इमेज का मतलब है कि DGT भारत सरकार के पास उस स्टूडेंट की फोटो नहीं है या फिर फोटो वाले एरिया में ब्लैंक आ रहा होगा। तो बाद में ऐसे स्टूडेंट को अपनी फोटो ठीक करवाने के लिए बहुत ज्यादा कठिनाई होती है, क्योंकि वो जब देखते हैं कि उनके साथी की जो marksheet है और सर्टिफिकेट है उस पर तो फोटो है और उनके पे नहीं है, तो उनको बहुत ज्यादा परेशानी होती है और प्रॉपर गाइडेंस नहीं होती कि वो कहाँ से ठीक होगा, और इसी वजह से जो है स्टूडेंट को बहुत ज्यादा समस्याओं का सामना करना पड़ता है। तो स्टूडेंट को ये सारी समस्याएं ना हो, इसीलिए जो है DGT भारत सरकार द्वारा इस बार ये निर्णय लिया गया है कि DGT के पास जिन students की फोटो नहीं होगी उन trainee की marksheet और सर्टिफिकेट DGT तब तक जारी नहीं करेगा जब तक स्टूडेंट अपनी फोटो DGT को उपलब्ध नहीं करा देता। इस संबंध में DGT भारत सरकार द्वारा 5 सितंबर 2024 को एक पत्र भी जारी किया गया है, जो कि आपको यहाँ पे पत्र की प्रति जो है स्क्रीन में दिख रही होगी। अब ITI के कर्मचारी और स्टूडेंट के मन में एक सवाल यह भी उठ रहा होगा कि उनको कैसे पता चलेगा कि DGT भारत सरकार के पास उनकी फोटो है या नहीं। ऐसा तो नहीं है कि उनकी भी marksheet और सर्टिफिकेट जारी ना हो। इसको पता करने के लिए सबसे अच्छा तरीका है एडमिट कार्ड यानी कि हॉल टिकट, जो आपके SIDH portal से निकले थे, प्रैक्टिकल के एग्जाम का और सीबीटी के एग्जाम का, दोनों ही एडमिट कार्ड जो आपके दोनों ही हॉल टिकट हैं उन पर अगर फोटो है तो मतलब DGT भारत सरकार के पास आपकी फोटो है। अगर प्रैक्टिकल के एग्जाम या सीबीटी के एग्जाम दोनों में से किसी भी एडमिट कार्ड में आपकी फोटो नहीं है तो मतलब DGT भारत सरकार के पास आपकी फोटो अवेलेबल नहीं है। तो आपको क्या करना है, आपको तत्काल अपने ITI कॉलेज से, जहां से आप ITI कर रहे हैं, उनसे कांटेक्ट करना है और वहां पे फिजिकली उपस्थित होकर जो है अपनी लाइव फोटो कैप्चर करवानी है। और ये जो है ऐसा नहीं है केवल उत्तर प्रदेश के ITI के बच्चों को करना, ये जो है जितने भी आईटीआईज हैं ऑल ओवर इंडिया, चाहे वो गवर्नमेंट ITI के स्टूडेंट हो, चाहे वो प्राइवेट ITI के स्टूडेंट हो, या फिर चाहे वो एनएसटीआई के स्टूडेंट हो, इन सभी स्टूडेंट्स को जिनके में ये एडमिट कार्ड में उनकी फोटो नहीं है, उन सभी स्टूडेंट्स को जो है अपने जो ITI है जिसमें वो प्रशिक्षण ले रहे हैं उनके पास जाके अपनी लाइव फोटो कैप्चर करानी है। अगर आपको लाइव फोटो कैप्चर कराने में किसी भी तरह की कोई असुविधा हो रही है तो आप हमसे संपर्क स्थापित कर सकते हैं, हम आपको प्रॉपर गाइड कर देंगे। या फिर आप जो है DGT का एक यूजर मैनुअल जारी हुआ है जिसके संबंध में हम जल्द ही एक वीडियो लेके आएंगे कि किस तरह से जो है आपको बच्चे की लाइव फीड जो है कैप्चर करनी है। और जैसे ही बच्चे की जो है लाइव फोटो आप कैप्चर कर देंगे, DGT के पास जो है वो फोटो वहां चली जाएगी और जब फोटो वहां चली जाएगी तो उस बच्चे की जो है marksheet जो है और सर्टिफिकेट जो है जारी हो जाएगा। खास तौर पे 2022 के टू ईयर ट्रेड वाले और 2023 के वन ईयर ट्रेड वाले बच्चे जरूर ध्यान दें, क्योंकि उनकी ITI जो है इस बार कंप्लीट हो जाएगी। अगर वो लोग अपनी लाइव फोटो कैप्चर नहीं कराते हैं तो उनके जो है marksheet और सर्टिफिकेट जो है फंसने वाला है। एक चीज और ध्यान दीजिएगा, ITI के स्टूडेंट के साथ साथ ITI के कॉलेज की भी जिम्मेदारी है। ऐसा नहीं है कि केवल ये स्टूडेंट की ही जिम्मेदारी है। ITI के कॉलेज के प्रिंसिपल, उनके मैनेजर और जो है उनका स्टाफ है, उनकी सभी की जिम्मेदारी है कि वे अपने यहाँ पढ़ रहे सभी स्टूडेंट को DGT की marksheet और सर्टिफिकेट ना जारी करने वाले आदेश के बारे में बताएं और उन सभी स्टूडेंट को कॉलेज बुलवाकर समय से लाइव फोटो कैप्चर करने की कार्रवाई जो है पूर्ण कर लें, नहीं तो आपके संस्थान के स्टूडेंट की marksheet और सर्टिफिकेट जारी नहीं होगी। फिर जो है आप परेशान घूमेंगे, क्योंकि आपको भी पता है कि जब एक बार समय निकल जाता है तो उसके बाद दोबारा से पोर्टल को खुलवाने के लिए आपके स्टेट को भी, आपके नोडल ITI को भी और DGT को भी काफी ज्यादा एफर्ट करना पड़ता है। उस काफी सारे अप्रूवल्स के बाद जो है वो पोर्टल दोबारा से खुलता है और कभी-कभी तो आपने देखा होगा ज्यादातर खुलता भी नहीं है। तो इसीलिए जितनी भी कार्रवाई है वो समय से पूरी कर लीजिए। यहाँ पे एक बात और ध्यान देने वाली है, बहुत सारे ट्रेनी ऐसे होंगे जिनकी एडमिट कार्ड पे फोटो तो होगी मगर वो किसी दूसरे कैंडिडेट की होगी, उनकी नहीं होगी। तो क्या उन ट्रेनी की भी जो है marksheet और सर्टिफिकेट DGT जनरेट नहीं करेगा? नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, आपकी जो फोटो गलत दिख रही है उसको ठीक कराने के लिए भी फैसिलिटी जो है आपकी ITI को दे दी है। तो आप सभी लोग जिनकी भी फोटो गलत दिख रही है वो लोग भी जो है तत्काल अपनी ITI से संपर्क स्थापित करें और वहां पे जाके अपनी जो है लाइव फोटो कैप्चर करें। देखिए मैं आपको बता दूं, लाइव फोटो कैप्चर करिएगा। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि टैबलेट में जो है बच्चे की फोटो मंगा के और उस टैबलेट को जो है वहां पे दिखा दिया। इस तरह की जो है गलतियां मत करिएगा, नहीं तो आपकी marksheet और सर्टिफिकेट जो है इस बार फंस जाएगा और फिर आपको काफी ज्यादा चक्कर लगाने पड़ेंगे। तो इसीलिए ये सारी कार्रवाई जो है बच्चों को बुला लीजिए। अगर कोई बच्चा नहीं आता है तो उसकी marksheet और सर्टिफिकेट जो है हंड्रेड परसेंट फंसने वाला है। तो होप आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा कि लाइव फोटो जो है कैप्चर करनी कितनी ज़्यादा ज़रूरी है 2022 के और 2023 के बच्चों के लिए, नहीं तो उनकी marksheet और सर्टिफिकेट जो है फंसने वाला है। जल्दी जो है हम आपके लिए 2022 के बच्चों को कैसे लाइव फोटो कैप्चर करना है और 2023 के बच्चों के लिए लाइव फोटो कैसे कैप्चर करना है, दोनों की हम वीडियोस जो हैं अवेलेबल कराने वाले हैं। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक जो है आप अपना ध्यान रखिए और अपने कॉलेज से संपर्क स्थापित करके ये कार्रवाई पूर्ण कर लीजिए।